Hello everyone, ITI Bharat Skill YouTube channel में दोस्तों आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज जो हमारा 10/7/2023 का जो फर्स्ट शिफ्ट का जो पेपर हुआ है, कुछ बच्चों ने अपने मेमोरी के हिसाब से क्वेश्चन को अपना शेयर किया है। निमी क्वेश्चंस का स्क्रीनशॉट के शेयर किए थे व्हाट्सएप के ज़रिए और टेलीग्राम के ज़रिए, और कुछ ने हमें फ़ोन करके बताएं कि सर ये इस तरह के क्वेश्चन एग्ज़ाम में आए थे। तो दोस्तों इन क्वेश्चनों को हम विधिवत तरीके से सॉल्व करेंगे। तो सॉल्व करने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट है पहले कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टडी ग्रुप में ज़रूर शेयर करें। जिनका अभी तक एग्ज़ाम नहीं हुआ है तो उनको काफ़ी बेनिफिट हो जाएगा कि किस तरह के एग्ज़ाम में क्वेश्चन से पूछे जा रहे हैं। तो आशा करता हूँ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टडी ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर शेयर करेंगे। और दोस्तों चैनल पर अगर पहली बार विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को क्या करना, ऑल पर प्रेस करना, जिससे कि होता क्या कि नोटिफिकेशन तो आपको तुरंत मिल जाएगा नई वीडियो का। ठीक है, तो ये आपका क्या फर्स्ट ईयर वालों का जो इलेक्ट्रीशियन का जो पेपर हुआ है फर्स्ट शिफ्ट का, तो उसी का हम एनालिसिस लेके आए हैं। तो जो स्टूडेंट हमें क्वेश्चन कमेंट करके और मतलब शेयर किए हैं व्हाट्सअप के ज़रिए। तो अगर आप भी शेयर करना चाहते हैं तो हमारा ये व्हाट्सअप नंबर है double eight seven eight double one three nine double seven. तो आप इस व्हाट्सअप ग्रुप पर अपने क्वेश्चन को शेयर कर सकते हैं, चाहे आप कोई भी ट्रेड से हो, तो आप हमें क्वेश्चन ज़रूर शेयर करें। चलो क्वेश्चन को हम सीधा स्टार्ट करते हैं, कुछ तरह से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। और मैंने आपको पूरा विधिवत तरीके से फर्स्ट ईयर की पूरी क्लासेस करवा चुका हूँ इलेक्ट्रीशियन की, और फर्स्ट ईयर के बाद सेकेंड ईयर की पूरी क्लास करवा चुका हूँ। अगर आपने उनको अभी तक नहीं देखा उनको अच्छे से देख लीजिएगा। ठीक है, तो देखिए क्वेश्चन मैंने जितने भी करवाए सभी के सभी निमी पैटर्न से आ रहे, एक भी बाहर क्वेश्चन नहीं आया। देखिए क्वेश्चन हमारा फर्स्ट दिया गया है कि इस सुरक्षा चिन्ह का क्या नाम है। देखिए आपके सामने एक डायग्राम दिया गया है, इस सुरक्षा चिन्ह का नाम पूछा गया है। देखिए ऑप्शन ए दिया गया है ये चेतावनी चिन्ह होगा, आवश्यक चिन्ह होगा, या निषेधात्मक चिन्ह होगा, या सूचनात्मक चिन्ह सूचनात्मक चिन्ह होगा। तो सभी साथी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा। जितने भी साथी अभी तक भी इनका एग्जाम नहीं हुआ है तो वो सभी साथी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो काफ़ी साथी इसका राइट आंसर कमेंट भी कर रहे हैं, तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर डी उनका राइट आंसर हो जाएगा। यानी जो डायग्राम दिया गया है इसको हम बोलते हैं सूचनात्मक चिन्ह का दिया गया। क्या होगा, option number D is right answer हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आपकी स्क्रीन पर ये रहा क्वेश्चन को अच्छे से देखिएगा। जितने भी क्वेश्चन हैं तो आपके एग्जाम में अभी हाल फिलहाल आज 10 की तारीख की फर्स्ट शिफ्ट में पूछे गए क्वेश्चन हैं और जो बच्चों ने हमें शेयर किए हैं। चलिए क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में दिया गया कि फाइव एस संकलन जो संकल्पना में निम्न में से कौन सा चरण स्टैंडर्डाइजेशन को इंगित करता है। तो कौन सा इंगित करता है देखते हैं। ऑप्शन ए दिया प्रथम चरण, ऑप्शन आपका बी दिया गया द्वितीय चरण, ऑप्शन आपका सी दिया गया तृतीय चरण, ऑप्शन डी दिया गया चतुर्थ चरण। तो इसमें से सही कौन सा होगा जल्दी से कमेंट करके बताइए सभी साथी। अगर आपने इसके बारे में निमी पैटर्न को अच्छे से पढ़ रखा है, जिनका अभी तक एग्जाम नहीं हुआ तो वो आसानी से कमेंट कर सकते हैं। तो जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो काफ़ी स्टूडेंट्स का राइट आंसर कमेंट करने लगे, जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर डी उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी क्या हुआ हमारा स्टेप फोर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी चतुर्थ चरण इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं आपकी स्क्रीन पर। ये रहा क्वेश्चन को अच्छे से दोस्तों बिल्कुल विधिवत तरीके से इनको याद करते जाना, क्योंकि आपके एग्जाम में भी ये रिपीट हो सकते हैं हंड्रेड एंड वन परसेंट। ठीक है, देखिए क्वेश्चन में दिया गया है कि पी पी की जो दोस्तों ये दिया गया पी पी ई का नाम क्या है। जैसे कि आपके सामने एक डायग्राम दिया गया, इस जो पी पी ई का नाम बताना है। तो देखिए फर्स्ट हमारा दिया गया नाक कवच दिया गया, ऑप्शन बी दिया गया सर का कवच दिया गया, ऑप्शन डी दिया फेस जो का कवच दिया गया, ऑप्शन डी दिया गया हेड यानी मतलब सॉरी हैंड यानी हाथ का स्क्रीन। तो इसमें से कमेंट करके बताइए कौन सा राइट आंसर होगा जो आपके सामने डायग्राम दिया गया है। तो सभी साथी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर जिनका अभी तक एग्ज़ाम नहीं हुआ है, तो जल्दी से कमेंट करिए सभी साथी। और दोस्तों जिनका एग्ज़ाम अभी तक नहीं हुआ है, जिनका आगे नेक्स्ट डे में एग्ज़ाम है, वो अभी अपने क्वेश्चन को ज़रूर शेयर करना। मैंने आपका व्हाट्सअप का जो, जो नंबर है उसको डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूँगा, आप पहुँच कर उस पर शेयर ज़रूर करें। ठीक है, तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं, सोलह का डी कर रहे हैं, उनका राइट आंसर हो जाएगा, यानी क्या होगा हमारा हैंड स्क्रीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी हाथ का स्क्रीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन को बिल्कुल अच्छे से याद कर लेना, जितने भी क्वेश्चंस करवा रहा हूँ ये हाल फिलहाल क्वेश्चन पूछे गए हैं एग्जाम में, ये बार बार रिपीट भी हो सकते हैं आपके एग्जाम में। देखिए क्वेश्चन में दिया गया कि विद्युत उपकरण में जो लगी आग हेतु कौन सा अग्निशमक का उपयोग किया जाता है। ये पिछली बार भी क्वेश्चन पूछा गया, इस बार भी पूछा गया। देखिए ऑप्शन ए दिया गया कि हेलोन प्रकार का, ऑप्शन बी दिया गया झाग प्रकार का, ऑप्शन सी दिया गया गैस कारतूस प्रकार का, ऑप्शन आपका डी दिया गया यहाँ पर संग्राहित दबाव प्रकार का। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए जो विद्युत में लगी आग होती है उसको हम किसके द्वारा मतलब बुझा सकते हैं, किसके द्वारा। तो कमेंट करके बताइए जल्दी सभी साथी कौन सा राइट आंसर होगा। तो काफ़ी स्टूडेंट्स का राइट आंसर कर रहे हैं, जो भी साथी इसका कर रहे हैं option number A is right answer हो जाएगा, यानी किसके द्वारा, हेलोन के प्रकार के द्वारा हम विद्युत जो लगी आग है उसको आसानी से बुझाया जा सकता है, यानी option number A is right answer हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन को अच्छे से यहाँ पर देखिएगा। क्वेश्चन में दिया गया है कि, कि इस औजार का क्या नाम है। ये एग्जाम में पिछली बार 2022 में भी क्वेश्चन पूछा गया और 2023 में भी ये क्वेश्चन आज के डेट में पूछा गया। देखिए क्वेश्चन दिया गया है कि डिवाइडर दिया गया, इस चित्र का नाम जो चित्र दिया गया इसको डिवाइडर बोलते हैं। ऑप्शन बी दिया गया है आंतरिक कैलिपर दिया गया, ऑप्शन आपका सी दिया गया है विषम लेग कैलिपर, ऑप्शन डी दिया गया है आउटसाइड कैलिपर, तो बाह्य कैलिपर। इसमें से आपको कमेंट करना है तो सही कौन सा ये जो चित्र दिया गया इसका नाम क्या होगा इस औजार का। तो जितने भी साथी हमारे वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर।
तो काफ़ी साथी इसका राइट आंसर कमेंट भी कर रहे हैं। जो भी साथी इसका राइट आंसर अगर बी कर रहा है तो उनका राइट आंसर हो जाएगा, यानी क्या हुआ, आंतरिक कैलिपर इसका करेक्ट आंसर हो, यानी इनसाइड कैलिपर इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, आपकी स्क्रीन पर ये रहा। और क्वेश्चन को दोस्तों अपना व्हाट्सएप ग्रुप पर जरूर शेयर करना, जो आप जिनका भी नेक्स्ट डे में एग्जाम है, ठीक है। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टडी ग्रुप में ज़रूर शेयर करें। चैनल पे पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ये आपके लिए बहुत ही सहयोग होता है हमारे लिए भी। तो देखिए क्वेश्चन दिया, इस ड्रिल बिट का क्या नाम है। तो इस जो ड्रिल बिट दी गई है इसका आपको नाम कमेंट करके बताना है कौन सी ड्रिल बिट है। ऑप्शन ए दिया गया फ्लैट ड्रिल बिट होना चाहिए, ऑप्शन बी दिया गया टेपर सिंक बिट दिया गया, ऑप्शन डी हमारा दिया गया काउंटर सिंक बिट दिया गया, ऑप्शन आपका डी दिया गया स्ट्रेट सिंक बिट। तो इसमें से कमेंट करके बताइए सभी साथी इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन में से। तो काफ़ी साथी इसका राइट आंसर कमेंट भी करने लगे हैं, तो जल्दी से कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा। सभी बताएंगे, जितना जितने भी साथी वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करके बताएं इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा नाइन का ऑप्शन नंबर बी उनका राइट आंसर हो जाएगा। बी क्या हुआ हमारा करेक्ट आंसर, यानी क्या हुआ, इसको बोलते हैं हम टेपर सेंक सेंक बिट बोलते हैं, ठीक है। अच्छे से याद कर लेना क्या बोलते हैं, टेपर सिंक बिट बिट इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, आपकी स्क्रीन पर ये रहा क्वेश्चन। दोस्तों ये मेमोरी बेस्ड है, जो कि स्टूडेंट ने हमें अपने व्हाट्सएप ग्रुप पर, टेलीग्राम पर और कुछ ने फ़ोन पर करके हमें बताए हुए हैं, तो आप भी हमें शेयर कर सकते हैं अगर जिनका नेक्स्ट डे में एग्जाम है, कोई भी ट्रेड हो। तो देखिए ऑप्शन ए दिया गया क्रॉस कट जो ठंडी छेनी का उद्देश्य क्या है, मतलब इसका किस उद्देश्य या पर्पस के लिए करते हैं इसके बारे में दिया गया है। देखिए ऑप्शन ए दिया की वेज काटने में, ऑप्शन बी दिया गया है वक्र का जो वक्र का कार नलिया काटने में, ऑप्शन सी दिया गया यहाँ पर सामग्री को कोनों पर चौकोर करने में, ऑप्शन आपका डी दिया गया है बड़ी चौड़ी सतह से धातु निकालना। तो कमेंट करके बताइए सभी साथी इसमें से कौन सा राइट आंसर होगा। जितने भी साथी हमारे वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए। तो दोस्तों ये हमारे इलेक्ट्रीशियन फर्स्ट ईयर वालों का है जिनका फर्स्ट शिफ्ट में पेपर हुआ था। तो जल्दी से कमेंट करें इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो काफ़ी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं, ट्वेंटी सिक्स का जो भी कर रहा है ए कर रहे हैं उनका राइट आंसर हो जाएगा। यानी क्या हुआ यहाँ पर देख कटिंग कीवे इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि कीवे काट कीवे कीवेज काटने में इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपकी स्क्रीन पर ये रहा क्वेश्चन को यहाँ पर देखिए स्क्रीन पर ये रहा क्वेश्चन में दोस्तों दिया गया कि सीट मेटल कार के लिए उपयोग होने वाले स्टेक का क्या नाम है। इस स्टेक का आपको नाम कमेंट करके बताना है कि ये स्टेक कौन सा है। देखिए ऑप्शन ए दिया गया है कि वर्गाकार स्टेक होना चाहिए, ऑप्शन बी दिया हैचेट स्टेक दिया गया, ऑप्शन सी आपका दिया ब्लो हॉर्न स्टेक दिया गया, ऑप्शन आपका डी दिया गया है बेवल एज वर्गाकार स्टेक। तो कमेंट करके बताइए ये कौन सा जिस स्टेक दिया गया। चार ऑप्शन में से सभी साथी कमेंट करेंगे।
जितने भी हमारे साथी वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर। तो काफ़ी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं, 29 का जो भी कर रहे हैं सी उनका राइट आंसर हो जाएगा। यानी हमारा क्या होगा यहाँ पर ब्लो हॉर्न स्टेक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी साथी करेगा सी करेगा उनका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ब्लो हॉर्न स्टेक इसका राइट आंसर हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, क्वेश्चन को देखिएगा। क्वेश्चन में दोस्तों देखिए, क्वेश्चन में दिया गया है इस तार जोड़ का क्या नाम है। जैसा कि आपके सामने चित्र दिया गया है, इस तार जोड़ का आपको नाम कमेंट करके बताना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आपके ऑप्शंस दिए गए हैं, देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर यहाँ पर दिए गए ऑप्शन। ऑप्शन ए दिया गया है ए री एल टैप जोड़ बोलते हैं। ऑप्शन आपका बी दिया गया है नॉटेड टैप जोड़ दिया गया। ऑप्शन आपका सी दिया गया डुप्लेक्स क्रॉस टैप जोड़ दिया गया। ऑप्शन आपका डी दिया गया है डबल क्रॉस टैप जॉइंट दिया गया। तो इसमें से सही कौन सा ये आपको कमेंट करके बताना है। तो सभी साथी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए। जितने भी साथी हमारे वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number B is right answer हो जाएगा। यानी इसको हम क्या बोलते हैं, नोटेड टेप जोड़ इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या होगा, नोटेड टेप इसका जोड़ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा, क्वेश्चन को देखिएगा। यहाँ पर क्वेश्चन में दिया गया है कुचालक प्रतिरोध की इकाई पूछा गया था। तो जो भी साथी देखिए ऑप्शन से दिए गए, ओम दिया गया, किलो ओम दिया गया, मिली ओम दिया गया और मेगा ओम दिया। तो कुचालक प्रतिरोध की इकाई क्या होगी, जल्दी से कमेंट करके बताएं सभी साथी इसका राइट आंसर कौन सा होगा। जितने भी साथी हमारे वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए। तो जल्दी से कमेंट करें सभी साथी इसका राइट आंसर। जितने भी साथी हमारे वीडियो देख रहे हैं जल्दी से कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करके आएगा option number D is right answer हो जाएगा। यानी कुचालक प्रतिरोध का जो इकाई होता है वो क्या होता है, मेगा ओम इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं आपकी स्क्रीन पर ये रहा, क्वेश्चन को अच्छे से ध्यानपूर्वक देखना। क्वेश्चन जितने भी दोस्तों हैं ये सभी के सभी मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है जो कि स्टूडेंट ने हमें शेयर किए थे। अगर आप भी शेयर करना चाहते हो हमारा व्हाट्सएप जो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है नंबर, आप वहां जाकर आप हम क्वेश्चन को शेयर कर सकते हैं। देखिए क्वेश्चन दिया है, भूमिगत केबल के किस प्रकार के दोष को ज्ञात किया जा सकता है। तो किस प्रकार के दोष, देखिए ऑप्शन नहीं दिया गया लूप टेस्ट के द्वारा, ऑप्शन बी आपका दिया गया बाह्य जो होता है ग्राउलर टेस्ट के द्वारा, ऑप्शन सी दिया ब्रेक डाउन वोल्टेज टेस्ट के द्वारा, ऑप्शन आपका डी दिया कुचालक प्रतिरोध टेस्ट के द्वारा। तो सभी साथी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा।
तो जितने भी साथी वीडियो देख रहे हैं जिनका अभी तक एग्जाम नहीं हुआ तो जल्दी से कमेंट करें इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो काफ़ी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं, option number A is right answer हो जाएगा, जिन्होंने अच्छे से निमी पैटर्न को फॉलो किया है, क्योंकि निमी पैटर्न से बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आ रहा। तो क्या होगा, option number A is right answer है। लूप टेस्ट के द्वारा हम क्या कर सकते हैं, भूमिगत केबल के दोष को ज्ञात किया जा सकता है। Option number A is right answer हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आपकी स्क्रीन पर ये रहा, क्वेश्चन को अच्छे से समझिएगा। क्वेश्चन को देखें, यहाँ पर क्वेश्चन में दिया गया है सोल्डरिंग विधि क्या है। जैसे आपके सामने एक सोल्डरिंग विधि दिया गया, एक चित्र दिया गया, इस विधि का नाम बताना। देखिए ऑप्शन ए दिया गया डिप सोल्डरिंग दिया गया है, ऑप्शन आपका बी दिया गया ब्लो लैंप के साथ सोल्डरिंग, ऑप्शन सी आपका दिया गया है सोल्डरिंग विथ सोल्डरिंग गन दिया गया है, ऑप्शन आपका डी दिया गया है तापमान नियंत्रण सोल्डरिंग दिया गया। तो आप बताइए इसमें से सही सोल्डरिंग विधि कौन सी होगी चार ऑप्शन में से। तो सभी साथी कमेंट करेंगे, जिनका अभी तक एग्जाम नहीं हुआ वो सभी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो काफ़ी साथी इसका राइट आंसर जो भी करके आया होगा ऑप्शन नंबर डी करके आएंगे उनका राइट आंसर हो जाएगा, यानी क्या होगा हमारा तापमान नियंत्रण सोल्डरिंग, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए हम अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। जितने भी क्वेश्चन है दोस्तों ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो अभी एग्जाम में पूछने हुए क्वेश्चन है, ठीक है, इसलिए बिल्कुल ध्यानपूर्वक, हो सकता है आपके एग्जाम में रिपीट क्वेश्चन हो जाए तो ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन में दिया अधिक अतिरिक्त धारा सुरक्षा हेतु क्या उदाहरण है, तो कौन सा उदाहरण हो। देखिए एम सी बी दिया गया है, ऑप्शन बी दिया गया है एम सी सी बी दिया गया है, ऑप्शन सी दिया गया एच आर सी फ्यूज़ दिया गया, ऑप्शन डी दिया गया है पुनः तार बांधने योग्य फ्यूज़ इकाई। तो इसमें से सही कौन सा होगा ये आपको कमेंट करके बताना है। तो जितने भी साथी हमारे वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो काफ़ी साथी इसका राइट आंसर भी कर रहे हैं, जो भी साथी आंसर करके आएंगे option number D is right answer हो जाएगा। क्या होगा, पुनः तार बांधने योग्य फ्यूज़ इकाई इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आपकी स्क्रीन पर ये रहा, क्वेश्चन को अच्छे से देखिएगा। क्वेश्चन में दिया गया अर्धचालक पदार्थ कौन सा है, ये कई बार एग्जाम में पूछन पूछा गया, आपकी इस बार भी क्वेश्चन पूछा गया, हो सकता है नेक्स्ट डे में भी ये रिपीट हो सकता है। तो देखिए ऑप्शन दिए गए, यूरिका दिया गया, एबोनाइट दिया गया, ऑप्शन सी दिया गया मेगानिन दिया गया, ऑप्शन डी दिया गया जर्मेनियम। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा। सभी साथी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए, तो जल्दी से कमेंट करके बताएं। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा ऑप्शन नंबर डी करके आएंगे, उनका राइट आंसर हो जाए। नहीं, अर्धचालक क्या होगा, जर्मेनियम अर्धचालक होता है और एक होता है सिलिकॉन। तो ये दोनों क्या होते हैं, अर्धचालक यानी सेमीकंडक्टर होते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आपकी स्क्रीन पर ये रहा, क्वेश्चन को अच्छे से यहाँ देखिएगा।
क्वेश्चन में दोस्तों दिया गया है कि प्रतिरोध का क्या नाम है। जैसे कि आपके सामने एक प्रतिरोध का चित्र चित्र दिया गया है, यानी डायग्राम दिया गया है, इसका आपको नाम बताना है ये कौन सा प्रतिरोध। देखिए ऑप्शन ए दिएगा धातु फिल्म प्रतिरोध होगा, ऑप्शन बी दिया गया तार बंधे हुए प्रतिरोध होगा, ऑप्शन डी दिया गया कि कार्बन फिल्म प्रतिरोध होगा, ऑप्शन डी दिया गया है कि मिश्रित जो कार्बन मिश्रित जो प्रतिरोध होगा। तो जल्दी से कमेंट करें सभी साथी इसमें से कौन सा राइट आंसर होना चाहिए चार ऑप्शन में से। ये भी एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है और आपकी 2022 में भी आया था और इस बार भी क्वेश्चन पूछा गया। तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर, जिनका अभी तक एग्जाम नहीं हुआ वो तो जल्दी से जल्दी कमेंट करके बताएं। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number B is right answer हो जाएगा, यानी क्या होगा हमारा तार बंधे हुए प्रतिरोध जो भी करके आएगा वो उनका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा, क्वेश्चन को अच्छे से समझिएगा। क्वेश्चन में दिया गया है कौन सी युक्ति धूप को विद्युत ऊर्जा में बदलती है। तो कौन सी युक्ति है जो क्या करता है धूप को विद्युत ऊर्जा में मतलब यानी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में परिवर्तित करेगा। ये भी क्वेश्चन बार बार क्वेश्चन रिपीट होगा, आपकी एग्जाम में भी रिपीट होगा जो इनका नेक्स्ट डे में होगा। देखिए ऑप्शन ए दिया फोटोवोल्टाइक सेल, ऑप्शन आपका डी दिया गया, बी दिया गया है लिक्विड क्रिस्टल डायोड, ऑप्शन आपका सी दिया गया light emitting diode, option D दिया गया यहाँ पर लाइट डिपेंडेंट रजिस्टर। तो इसमें से कमेंट करके बताइए सही कौन सा होगा जो धूप धूप को क्या करता है विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। तो जल्दी से कमेंट करेंगे सभी साथी इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करके आएंगे वो ऑप्शन नंबर ए उनका राइट आंसर हो जाएगा, यानी क्या हुआ फोटोवोल्टाइक सेल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं आपकी स्क्रीन पर ये रहा, क्वेश्चन को अच्छे से समझिएगा और ध्यानपूर्वक देखिएगा क्वेश्चन में क्या दिएगा। क्वेश्चन जितने भी हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपकी बार बार एग्जाम में रिपीट हो सकते हैं। तो क्वेश्चन देखिए यहाँ पर विद्युत आवेश की क्या इकाई है। तो क्या इकाई होगी, तो विद्युत आवेश के ऑप्शन वोल्ट होगी, वाट होगी या एम्पियर होगी या कूलाम होगी। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए इसमें से राइट आंसर कौन सा होगा, विद्युत आवेश की इकाई क्या होनी चाहिए। तो काफ़ी साथी इसका राइट आंसर कमेंट भी कर रहे हैं, जो विद्युत आवेश की जो इकाई जो भी करके आएगा ऑप्शन नंबर डी करके आएगा उनका राइट आंसर हो जाएगा, नहीं क्या होगा कूलाम इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या होगा कूलाम राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, यह आपका लास्ट क्वेश्चन है जो स्टूडेंट ने शेयर किया था। इसमें दिया गया है कि सीसा अम्ल सेल में विद्युत अपघट्य की तरह उप-, क्या उपयोग किया जाता है। तो विद्युत अपघट्य की तरह हम क्या करेंगे, सीसा से सीसा अम्ल सेल में यूज़ करते हैं। देखिए ऑप्शन ए दिया गया हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का, अमोनियम क्लोराइड का या पोटेशियम हाइड्रो हाइड्रोक्साइड का, ऑप्शन आपका डी दिया गया तनु सल्फ्यूरिक अम्ल का। तो सही साथी सभी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए। जितने भी साथी जिनका अभी तक एग्ज़ाम नहीं हुआ वो सभी कमेंट करें इसका राइट आंसर। तो काफ़ी स्टूडेंट्स का राइट आंसर करके आए, जो भी करके आएगा ऑप्शन नंबर डी उनका राइट आंसर है, यानी क्या हुआ तनु सल्फ्यूरिक अम्ल इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों जितने भी मैंने क्वेश्चन थे कुछ बच्चों ने शेयर किए थे, अगर आप भी हम क्वेश्चन को शेयर करना चाहते हैं तो आपका जो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप का जो नंबर दिया गया आप वहां जाकर उन क्वेश्चनों को अपना शेयर कर सकते हैं कि किस तरह के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं, जिससे होगा क्या, जिनका नेक्स्ट डे में जिन बच्चों का छात्रों का जो एग्ज़ाम होगा उनको काफ़ी बेनिफिट हो जाएगा। और दोस्तों एम्प्लॉयबिलिटी और ईडी और ईएस इन सभी के क्वेश्चन आपको शाम को प्रोवाइड करा दूंगा अच्छे से। तो ये तो हमारे थ्योरी के हो गए, थ्योरी के मैंने आपको जो मेमोरी बेस्ड थे जो वो बच्चों ने बताए थे तो मैंने आपको कंप्लीट करा। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टडी ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर शेयर करना और चैनल पर पहली बार अगर वेट करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है, जिससे होगा कि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगी। तो thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।